यह हमने बहुत ज्यादा खर्चा कर रहा है इसमें हमने धूमल का बरतन लगा है भाई काफी कास्टली आता मतलब हमने साथ आट लाक रुपे इस पर खर्च किये हैं और हमें रिजल्ट जीरो मिला मतलब घर से पैसा गया भाई इतना फ्रेस्टेट हो चुके हैं पॉल्ट्री फाइमिंग यह लख से गया नहीं खोलना चांक हुँ कितना लॉस होता है पूरी डिटेल जानकार्द अपना राय दीजेगा और आप अपना हेल्प जरूर करेगा तो भाइया बात है 2022 दिसंबर की हम भी भाइया एकदम तवगाने थे पॉल्ट्री फार्म खोलने के लिए हमारे एक मामा थे उन्होंने मतलब चार हजार बच्चों की पॉल्ट्री फार्मिंग किया था तो वह एक लाग बीस हजार के करीब गेन किये थे और यह प्रीमियम कंपनी से तो वह हमें बताएं भाइया की इतना प्रॉप्रिट हम भी भाइया तवगाने खोल दिये साथ आठ लाख लगा के भाइया मार्च अप्रेल महीने 2023 में अपना फारम तयार कर दिये हैं फारम तयार जैसे तैसे करके भाइया हम भी पहला सिप्ट डाल दिये अप्रेल में और वो मई जून तक गया सिप्ट और उसमें भाइया वो हाल हमारी हुई न आपसे का बताएं मतलब ऐसा हाल हुआ कि हमें रिजल्ट में जीरो मिला मतलब कम्पनी के थोड़ों पैसा मिला जीरो हम भी इतना हतास गए लेकिन लोगों ने हमें मतलब थोड़ा उसा बढ़ाया कि चलो गर्मी में सबका रिजल्ट खराब होता है तुम्हारा बे हो गया कोई बात नहीं भाई भी ने अराम किये फिर इसके बाद भीया अब यह हमारी लॉट निकली है मतलब छे महिना नहीं यह समझ लो चार पांच महिना हिम्मत नहीं बात पाए फिर उसके बाद जैसे तैसे करके हम सालिमार कंपनी से चिक्स लिए साथ दिन में 200 ग्राम पलस करने का टार्गेट रख थी जिसमें साला वजन जादा लेने के वज़े से प्रॉब्लम हो रहा था हम के लो एक समय था कि वजन नहीं ले रहा था तब प्रॉब्लम हो रही थी अब एक समय आ गया साल जादा वजन ले रही तब प्रॉब्लम हो गी फिर भाईया उसमें भी अठारा हमें दिन से रुपय हमें मिला था जिसके हिसाब से 20,960 के करीब हमें मिला था मतलब 21,000 मान के चलो हमें मिला था चलो बहुत से फार्मर होंगे नय फार्मर खुस हो जाएंगे चलो भईया 20,000 तो मिला, 20,000 घंटा नहीं मिला भया, अभी हिसाब तो देखा हो पिछला, तो इसमें 21,000 में हम आपको मानलो हमें कमपनी ने 20,000 दिया अब हम आपको खर्चा जुडा दे, तो हमारे एरिया में जल्दी आदमी नहीं मिलता, अगर आप आदमी करता हो पॉल्टिफाम के लि अब 12,000 में बहिया चलो भूसी जो डालते हो उसका खाद निकाल ले तो किसान भाई यह खेद में डाल दियो उसका भूसी का ना काउंट करो क्योंकि आपको खाद भी मिल जा रही है 12,000 में भाईया जो खाद आप निकलने के लिए पैसा दे रहो लेबर को वह आप घटाओ लेकिन 1500 रुपया खाद निकालने का यह हो गया अभी जाडू नहीं मारे हैं खाद सिर्म निकालने का 1500 रुपया हो गया तो भाईया 12,000 में इसे 1500 घटा दो तो बचा 10,000 10,000 में भाईया देख लो हमें आई भीया तो 5000 की तो छोकर हमने खिला दिया था तो हम अपना हिसाब की दप बता रहें तो 5000 भाईया उसमें से यह भी घटा दो तो मतलब साड़े दस में से पांच घटा दो तो भाईया आपका बच गया साड़े पांच मतलब साड़े पांच हजार रुपे अभी बचा है अभी कहानी और भी है भाईया अभी इतने नहीं अब इसके बाद आप भाया दवाई मान के चलो मेरे में वैसे ज़्यादा दवाई लगा था तो आप 2,000 की 2,500 की दवाई मान लो कि भाया एक हजार का तो सीधे लिवर टानिक पांच लीटर का लग गया था तो वो गटा दो तो बचा साड़ी चार हजार साड़ी चार हजार में आप मान लो डेड़ हजार की दवाई निकाल दो बता तीन हजार तीन हजार रुपे में भीया बिजली का बिल अगर आप निकाल दो कुछ नहीं तो कामर्थियल कनेक्शन होता पॉल्टरी फार्म का और लाइड जादा चलता है तो बिल भी जादा उड़ता है शमर्ण सेबुल चलता है तो दो हजार रुपे आप बिल का मान दो दो हजार मान लो बिल का तो उसके बाद बचा मेरे ख्याल से तीन हजार था एक हजार रुपे अब एक हजार रुपे में भाया हम आपको क्या वताएं लिप्टिंग जब कराते है न तो लिप्टिंग का भी मतलब बारा सु रुपया खर्चा आता है तीन लेवर थे मेरे हाँ, तीन चोग बारा नहीं, चार लेवर थे और तीन सु रुपय के हिसाब से चार तियाई बारा बारा सु रुपे वो निकाल दो मतलब दो सु रुपे हम अंदर से जा रहे हैं तो ये हाल है भाई पॉल्टिक फार्मिंग का बाकि अब क्या वदाए आपको मतलब हम जितना पैसा लगाए थे ना उसमें से हमें एको पैसा मिला नहीं पहले में तो घुस गए दूसरे में भी जान लो दो चार सो रुपया घुसी रहे हैं तो ये हाल हो गई बॉयलर में भाईया अब इसलिए भाईया ये हम दो लोट चलाने के बाद हमारी आवकात नहीं हो रही है और हम ये फाम जो साप करवा रहे हैं अब इसमें हम देसी डालने वाले देसी ट्राइ करेंगे अगर ठीक हुआ तो ठीक है नहीं तो भाईया फाम साम बंद करके सन्यास ले लेंगे वह इसलिए हमें जादा कस्ट नहीं हो रहा और जब सपोच देड मैं भी अगर ऐससे ही होता लोन लेके या जमा पूजी कहीं से उधाल लेके फार्म बनाया होता और हमें प्रॉफिट ना होती तो भाई हम पे क्या गुज़डती तो ऐससे हमारे कुछ भाई है जो बहुत अच्छे बहुत साल से फार्मिंग कर रहे हैं अच्छी खासी आमदनी भी लेते हैं तो भाई उनको experience है उनको knowledge है इसलिए ले पाते हैं और जो नए है उनको ना knowledge होने की वज़े से हमारी तरह चूतियाफे में चले जाते हैं तो ऐसे किसान भाई इस चक्कर में ना फासे इसलिए जो experience दार हमारी किसान भाई वीडियो देख रहे हैं वो मैं आपको एक number share कर रहा हूँ इस पर सिप आप WhatsApp करिएगा अपना number और address detail WhatsApp करिएगा मैं आप से थोड़ा सा जानकारी लूँगा मतलब वीडियो के थरो आप से कुछ जानकारी लूँगा जिनको लगत इस नंबर पर आप हमें detail सेयर करिएगा हम आपके पास आके वीडियो सूट करेंगे ताकि हमारे नए फार्मर को यह पता चल पाए भाई farming में आना ठीक है कि नहीं ठीक है अगर आते भी हैं तो हमें कैसे management करना यह सारी जानकारी मिल पाए भाई क्योंकि हम भुक्त भोगी ह भाई आपके सामने आपना farm दिखा दें ऐसा नहीं कि हम यह कर रहा है कि वीडियो बनाने के चक्कर में तो भाई हम फार्म दिखा दें यह हमने बहुत ज्यादा खर्चा कर रहा है इसमें हमने धूमल का बरतन लगा है भाई काफी costly आता मतलब हमने 7-8 लाक रुपे इस पर किये हैं और हमें result zero मिला मतलब घर से पैसा गया भाई इतना frustrated हो चुके है poultry farming से तो इसलिए भाई आपकी थोड़ा help की जरूरत है कि मेरे तेरे मेरे तो समझ लो पैसे मतलब यह तो यह समझ लो कि इस पर हम depend नहीं है इससे हमारा खर्चा नहीं चलता इसलिए हमें थोड़ा अरकस्ट कम हो रहा है बाकि कुछ ऐसे किसान भाई होंगे जो इसी पर मतलब अपना जमा पूजी लगा के फिर इसी पर depend है कि यह से earning होगी तो हमारा आगे का काम चलेगा तो उनका क्या हाल होता होगा भाई मैं बता नहीं सकता तो इसलिए आप लोगों से request है जिनको knowledge है व उनका क्या हाल होता मैं बता नहीं सकता तो बस आपसे इतना request है कि आप हम हमें WhatsApp करेए सिफ WhatsApp करेगा कॉल ना करिएगा WhatsApp करिए हम आप से संपर करेंगे आपके पास आएंगे आपकी जानकारी को सेर करेंगे बागी भीया मेरा तो हाल खराब है कुछ नहीं मैं दोन आपकी जान भाएं नहीं पास सकता है मैं भी माणता हूं भी मैं बातरा आपके रहें तो बस यह कोई करेंगा फर्फीत नहीं है और मुझे तो 13 गया फ्रकृइफ में ओप करके चेक करूंगा हुआ तो ठीक है नहीं तो पुल्टी फार्म बंद कर दूंगा बाकि आप से रिक्वेस्ट भी आ मैसेज जरूर करिएगा जिनको नौलेज इस पेड़ कमाने में ठीक है तो मिलता है किसी और वीडियो में तब तक के लिए विस्यू आल दे वेस्ट